अभी हम इधर से जा रहे थे तो चाचा ने हम से कहा कि हम थोड़ा चिप्स ले ले मेरा नौरात्यक अवरत है तो मैं तो खाऊंगी नहीं हमारी टीम के और लोग है उन्होंने लिया और बाबा जो है पचीज और पांच पैंतिस बना दिये कैसे बाबा चोड़ी है पांच पै अइटम बढ़ेगा कबसे लगा रहे बाबा जब से उठाटन हुआ सबसे कितना दिन हुआ तब भी महिना दिन तो ऊपर हो गया ना डेर दू महिना हो गया जादा दिन हुआ पांच मजभूरी कि आपको काम करना पड़़ा है क्या करेकाश चखाएंगे चाहा बच्चे त भाव है बाबा आपकी टीशेट आप लिखा हुआ है भोकाल इभाई लाके दिया उसी एजेंसी में काम करता है अच्छा अजेंसी लाइन में अच्छा आउडर लेता दुकान दुकान तब उसको मिलता हमको देता पेनने को बाबा एकदम भोकाल मार रहे हैं कि टीशेट पे अरून कुमार तो आप इस काम से अपना भी का रोजगार कर रहे हैं और परिवार को भी देखते हैं अभी अभी मेरा कुछ नहीं कुछ ना कुछ मिल जाता है यहां और खिलाउना का बिजनस करेंगे विजनस करेंगे हां उमर कितनी हुए आपकी पचास से अधिक हो गई हुए पचपन के लोग चुपाने में साल के बाबा है जिनका नाम है अरुन यह कह रहे हैं कि अब बुड़ापे में चाचा को बिजनस करना है बिजनस तो बढ़ाना है आपका सिवाद रहा कुछ इलो का बरंकन छोटकन का सिवाद से हम आगे पर ब्रणाद कर रहा है आपको सस्ते में मिलता है बाबा कि एकडम 10 रुपर में मूझा कुछ कम में मिलता है कि घर पड़ता है रामजी सब्सक्राइब घर नहीं किलो मीटर यह आप अपने ऐसे कंदे पर हाँ टंके ले आते हैं खाली करके जाते हैं नाई बिकता तो आते क तो बाबा वो उपर जो बैठे हैं वह आपको पूछते नहीं है नहीं जवानी में अंखो गया क्या करें खईसों तो चल रहा है आप नीचे बैठते हैं थेले ओले वाले तो उचा रहते हैं तो लोग पैसा ऐसे थमाते हैं कि फेक जेते हैं ना पैसा थमाते हैं हाँ ठेकते नहीं है कोई गाहाँ लोग अच्छा बरतालाब करते हैं कोई गलट डिस्टी कौन के नहीं कि यह बड़ी छोटी दिकानी है लोग सोच रहोंगे कि इसमें ऐसा क्या मैसेज है कि हम बैट के चाचा से बात कर रहे हैं हम यह बता रहे हैं कि उम्र वो पैमा कोई पैमाना नहीं होता कि आप ठक कर बैठ जाएं इनकी उम्र 55 साल है और अभी भी इनको बिजनेस करने का ज़ अब कुछ पूचना सार आप आप निस सब दो हम आप से बात करके निस सब दो जा रहे हैं मतलब अमोमन अमनों के घर के जो बुजूर्ग लोग है वो खटिया छोड़ने को तायार नहीं है और बाबा जो है इस समय भी आपका होसला है बाबा क्या पैदल चलके आ रहे हैं यहां पर अपना बिजने छोटा हुआ से पहले हाडिंग पखम जाते थे हैं से सपाइब फिर उसके अबाद मीथा पूर गया एक अब्यदा क्या तुछ नहीं तो हाथ कैसे चला गया मशीं में काम कर शमणा में राम जी हब चगमच कर वर कशल ढ़से लियां अभेना तो घर गोटिया है आग लगा दिया हां मधद दो इसको पाईसा गДа सो कार खाने में आप काम करते थे उस कारखाने में काम करते करते आप का हाथ चला गया लेकिन कार खाने वाले कोई मदद कोई मदद नहीं के खार तो है बेर दिया नहीं दो पैसा इसको या मीर हो जाएगा इसको हटा दो इसको अपने घर में अपनी किस्मत को लेकर रहा है अपने घर में अपनी किस्मत को को लेकर रहते हैं हमरी किस्मत में यह लिखा है वो लिखा है उनको क्या कहीं वह तो भोग रहा है अब मैं क्या बोलू मैं यहीं बोलूंगी आपके रोजगान में बड़ उत्री हो मादुर्गा आपके आसिरवाद बनाए रहें एक चीज कीजिए कुछ मदद देला यह विकलांग है पैंशन वगेरा भी मिलता है 400 रूपिया उससे क्या हो जाएगा बढ़ना चाहिए ना उससे क्या हो जाएगा आप कुछ बढ़ाएं पुछ वाजा था अरे बाबा गाली नहीं दीजिए वही तो सब दे रहा है वही तो सब दे रहा है सब को मार मारे हो गए यह पूरा कीजेगा पैंशन सरकारे जो बुदूर्ग लोग हैं उनके लिए तैय करती है 400 रुपए महीना और जो यह हाइवेज वगरा बना रहे हैं और इस पर टोल प्लाजा लगा रहे हैं उसमें 30 रुपए की चाय मिलती है तो यह सोचिए अगर माल यह बुदूर्ग हाइवे से जाएंगे तो कितने दिन की चाय पी पाएंगे उस 400 रुपए में और 400 रुपए वो भत्ता है जिसमें इनको खाना है पहनना है रहना है तो यह सोचने की बात हो सकती है कि 400 रुपए में एक महीने आदमी कैसे काटेगा एक बुदूर्ग की कहानी आपको बता रहेते हैं इनके उसले को तो भईय अरोज नित्तम दीन